मद्रपिदेश के कुनो नैशनल पार्क में दक्षिन अफरीका से लाए गए तीन चीते दम तोड़ चुके हैं। चीतों की सुरक्षा का मामला सुप्रिम कोर्ट पहुंच गया और सुप्रिम कोर्ट ने इस पर सुनवाई करते हुए केन सरकार पर सक्त टिपणी की है। कोर्ट ने कहा कि चीतों की जान को राजनीती से अलग रखा जाए। केन सरकार ये नहीं देखे कि अगर सरकार विपक्ष की है तो वहाँ चीते नहीं भीजे जाएंगे। और क्या कहा सुप्रिम कोर्ट ने देखते हैं। कप्रिम कोर्ट ने केन सरकार से कहा कि सियासत से उपर उठकर चीतों को राजिस्थान में शिफ्ट करने पर विचार करें। आप राजिस्थान में अनुकुल स्थान क्यों नहीं देखतें। सिर्फ इसलिए कि राजिस्थान में विरोधी दल का शासन है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप विचार नहीं करेंगे। कोट में केंसरकार की ओर से पेश हुए एडिशनल सोलिसिटर जनरल एश्वरिया भाटी ने खा कि इसका संग्यान लिया गया है। बीते दिनों साशा नाम की साड़े चार साल की मादा चीते की किड्नी की विमारी के कारण जान चली गई। उसे करीब 6 महिने पहले ही नमीबिया से लाकर मद्यप्रदेश के के एनपी में रखा गया था। इसके अलावा 23 अप्रेल को दक्षिन अफ्रीका से लाए गए उदे नाम के चीते और इसके बार 9 महिन को मादा चीता दक्षा की जान चली गई थी। DB Live की रिपोर्ट